नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। 2024 का चुनाव नजदीक है और उसके बाद 25 है। तैयारी 24 छोड़ के 25 की हो रही है। अलग अलग जो जाति अलग अलग जाति इसके साथ साथ अलग अलग जो दल हैं वो अपने अपने जो उनके कोर वोट बैंक है उसमें कहीं ना कहीं जो उनको खुश करने की कोशिश की जा रही है। तैयारियों के मूड में अलग अलग दल उतर चुके हैं। लेकिन उससे पहले में हम आपको 2025 के चुनाव के ठीक पहले Bihar में कुछ जगहों पर हुए उपचुनाव की चर्चा करेंगे। उपचुनाव में आपको याद होगा कुढ़नी का उपचुनाव, जिसमें दो नाम काफी ज्यादा चर्चा में हुए थे। एक तरफ जहां जदयू के प्रत्याशी थे तो दूसरे तरफ अगर आपको चर्चा करें भारतीय जनता पार्टी के लोग तमाम जो स्थितियां थी उसको लेकर के कहीं ना कहीं वो प्रचार प्रसार करते हुए दिख रहे थे। लेकिन इन सब के बीच में एक नाम और ज़्यादा चर्चा में थी, जिनके बारे में आज हम बातचीत करेंगे, अनिल कुमार सहनी की। जी हाँ, अनिल कुमार सहनी, जिन्होंने कुढ़नी उपचुनाव में काफ़ी तैयारियां की थी कि चुनाव लड़ना है और जीतना भी है। इसको लेकर के पिछले कई दिनों से वो तैयारी कर रहे थे। आरजेडी से इन्होंने अपना कहीं ना कहीं तैयारी शुरू की थी, लेकिन मामला फंस गया इनका एलटीसी घोटाला। एलटीसी घोटाला जिस पर जो सहनी थे अनिल कुमार सहनी, इनके नाम की चर्चा काफ़ी ज़्यादा हुई थी। जिस तरीके से इन्होंने घोटाला किया, दिल्ली का जो राउज एवेन्यू कोर्ट था, उन्होंने मुजफ्फरपुर से जो विधायक थे अनिल कुमार सहनी समेत तीनों के खिलाफ जो तीन लोग थे जिन्होंने विभिन्न धाराओं के तहत लाखों रुपए का जुर्माना इनके ऊपर में ठोका गया था। इनके ऊपर आरोप क्या था तो एयर इंडिया के तत्कालीन सुपरिटेंडेंट ने जो आरोप लगाया उसमें ये कहा कि कई टिकट को फर्जी तरीके से इन्होंने बनाया और उस पर यात्राएं भी की हैं, जिसके मामले में कोर्ट ने सजा सुनाई, जिस वजह से कहीं ना कहीं विधायकी चली गई, उपचुनाव की नौबत भी आ गई थी। लेकिन अब देखिए 2024 और 25 के चुनाव के ठीक पहले एक बार फिर से ये चर्चा में आ गए हैं। देखिए जो राजद का कोर वोट बैंक है MY समीकरण, इस MY समीकरण को जिस तरीके से जाति आधारित जनगणना आने के बाद चर्चाएं तेज हो गई कि अब इसको किस तरीके से राजद भजाने के मूड में उतरा हुआ है। MY समीकरण अब सिर्फ Bihar ही नहीं इंटरनेशनल स्तर पर चर्चित हो चुका है। कैसे चर्चित हो चुका है तो सबसे पहले आप ये इनका एक पोस्ट देखिए। ये अनिल कुमार सहनी जिन्होंने एक पोस्ट किया है सोशल मीडिया पर, और सोशल मीडिया पर पोस्ट करते ही ये काफ़ी सुर्खियां बटोरने लगे हैं। अनिल कुमार सहनी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जो अभी वर्ल्ड कप का मैच चल रहा है, इस मैच में जिस तरीके से जहां लोग इंडिया की जीत पर जश्न मना रहे हैं, तो राजद के पूर्व में विधायक रहे अनिल कुमार सहनी ने तो जिस तरीके से उन्होंने एक पोस्ट किया है, इस पोस्ट की चर्चा अब खूब होने लगी है। देखिए जो वर्ल्ड कप का मैच चल रहा है, इस वर्ल्ड कप के मैच में जहां एक तरफ लोग इंडिया को बधाई दे रहे हैं, वैसे में जो अनिल कुमार सहनी हैं उनके एक पोस्ट ने कहीं ना कहीं राजनीति रूप ले लिया है। कैसे ले लिया है, तो चलिए पहले इस पोस्ट को आप देख लीजिए। पोस्ट में देखिए किस तरीके से पाकिस्तान सात विकेट से जीता है, जिसको लेकर के उन्होंने पोस्ट में बधाई भी दे दिया है। लेकिन यह पोस्ट पब्लिकली तरीके, पॉलिटिकली तरीके से देखा जाए तो ये डाइवर्ट होते हुए चला गया है। कई लोग कमेंट कर रहे हैं कि आपको और संपूर्ण राजद को बधाई हो। जिस तरीके से MY समीकरण की चर्चा राजद लगातार करते रहता है, ऐसे में लोग ये भी लिख रहे हैं कि मतलब Bihar में भी MY समीकरण है और पाकिस्तान में भी MY समीकरण। तो कुछ लोग लिखते हैं कि भारत, भारत में बांग्लादेश से क्रिकेट में जीते पाकिस्तान को बधाई और शुभकामना। साथ ही साथ ये भी लिखते हैं कि जिस तरीके से आप राजनीति कर रहे हैं, क्या ये सही है? क्या अब पाकिस्तान को सपोर्ट करने की नौबत आ गई है? जिस तरीके से MY समीकरण की चर्चा होती है, वो कहीं ना कहीं सामान्य रूप से किए गए पोस्ट के बाद अब राजनीति रूप इनका इस पोस्ट के द्वारा लिया गया है और चर्चाएं तेज हो गई हैं। इसके पहले मैं आपको एक और पोस्ट दिखाते हैं, जिस तरीके से इन्होंने अफगानिस्तान के भी जीत पर बधाई दी थी, जिसके बाद से जो नीचे कमेंट आए हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा सुर्खियां बटोर ली थी। उन्होंने बधाई तो दिया है पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को, लेकिन लोगों ने इसे दूसरे तरीके से ले लिया है, पॉलिटिकली ले लिया है। तुष्टिकरण की राजनीति की बात होने लगी है। MY समीकरण देश के साथ साथ Bihar के साथ साथ अब इंटरनेशनल स्तर पर क्या भजाना चाहते हैं राजद के विधायक, इसकी भी चर्चा लोग कमेंट बॉक्स में करते हुए नजर आ रहे हैं। इनकी चर्चा खूब होती है, विधायक हैं और आईसीसी क्रिकेट जो वर्ल्ड कप अभी चल रहा है, जिस तरीके से लोग काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, ऐसे में इनका ये सामान्य पोस्ट धीरे धीरे राजनीति रूप में कहीं ना कहीं ले रहा है और बवाल मचता हुआ नजर आ रहा है। आपको क्या लगता है, अपनी राय रखिए कमेंट बॉक्स में। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।